दोस्तों, गुड़हल के पौधा पे अगर आपको अत्यधिक फूल लेकर आना है तो आपको हम बता दें सबसे जो पहला काम है आपको उसको बोनसाई का आकार देना है, उसके हार्ड प्रूनिंग करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, आप देख रहे हैं हार्ड प्रूनिंग का ही नतीजा है कि ये हर तरह से ये ब्रांच निकले हुए इसके। आप देखिए इसकी शाखाएं हर जगह से निकल रही है और ये आगे चल के छः महीना बाद निकल के और इसके हार्ड प्रूनिंग कर देंगे तो एक पूरा गोला सा एकदम अच्छा सा बन जाएगा बोनसाई आकार का ये गुड़हल का पौधा। और आपको बताएं कि इसमें बर्ड्स देखिए, बर्ड्स बहुत इसमें आए हुए हैं, हर जगह से बर्ड्स निकल रहे हैं क्योंकि इसमें एक सीक्रेट फर्टिलाइजर का इस्तेमाल किया गया है। और आपको हम बताएं कि आपको हम बताएंगे इस वीडियो में आप ध्यान से देखिएगा और इस फर्टिलाइजर का आप इस्तेमाल करिएगा। इस्तेमाल करेंगे तो आपको हम बताएँ कि बहुत ही ज़्यादा मात्रा में आपको गुड़हल पे फूल आएंगे और गुड़हल की कोई भी वैरायटी हो, सभी वैरायटी में अत्यधिक मात्रा में फूल आएंगे इस फर्टिलाइज़र से। आपको हम बताएं कि एक बात आपको बताते हैं कि जो भी फूल वाले पौधे हैं, फूल वाले पौधे को धूप की ज़्यादा आवश्यकता होती है। इसे धूप में रखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि गुड़हल को धूप बहुत ही पसंद है। जितना ही धूप में रहेगा, टेम्परेचर में 40 से 45 डिग्री अंदर अंदर रहेगा तो उसमें बहुत अच्छे मात्रा में फूल भी आएंगे। होता क्या है कि बहुत लोग गार्डनिंग करते हैं तो इसको लोग बालकनी में रखते हैं और धूप बहुत कम आता है, इसलिए उसमें फूल भी बहुत कम आता है। इसको आप धूप में रखिए, फूल बहुत ज़्यादा आएंगे। आपको हम बता दें कि इसमें कुछ ऐसे फर्टिलाइज़र हैं, क्योंकि आप बहुत लोग कमेंट कर रहे थे कि गुड़हल पे कौन सा फर्टिलाइज़र का हम इस्तेमाल करें क्योंकि ज़्यादा मात्रा में फूल आए। आपको हम बता दें कि तीन चार ऐसे फर्टिलाइज़र हैं जो गुड़हल में स्पेशली ये फर्टिलाइज़र आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको बताएं कि जो ये आपकी कंप्लेन है बिल्कुल नहीं आएगी, सब खत्म हो जाएगी। तो सबसे पहले अब हम आपको बताएँ कि इसमें कौन सा फर्टिलाइज़र का हम इस्तेमाल करते हैं। जैसे आपको हम बता दें कि सबसे पहले इसमें आप इस्तेमाल कर सकते हैं एप्सम साल्ट का। एप्सम साल्ट बता दें आपको कि एप्सम साल्ट गुड़हल को बहुत ही पसंद है, जिसे मैग्नीशियम सल्फेट कहते हैं, और इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल दो तरह से कर सकते हैं। पहला इस्तेमाल आप कर सकते हैं, इसको आप स्प्रिंकल कर सकते हैं इस तरीके से लेके आप गमले की मिट्टी में गमले की मिट्टी की गुड़ाई कर दीजिए। और दूसरा इस्तेमाल ये कर सकते हैं आप कि एक लीटर लीजिए पानी और एक लीटर पानी में आप इसको घोल लीजिए कम से कम पाँच से छः ग्राम। अगर पाँच से छः ग्राम आप घोलते हैं, देखिए पाँच से छः ग्राम आप लेके घोल लीजिए और एक गमले के लिए उपयुक्त है। और इसी डोज को आप इस पर छिड़काव भी कर दीजिए और छिड़काव के साथ साथ आप एक काम ये कर सकते हैं कि इसमें ज़मीन में भी डाल सकते हैं। ज़मीन में इसको स्प्रिंकल भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, या इसके लिक्विड को भी आप इसमें आप डाल देंगे तो इसका रिस्पांस आपको बहुत ही बढ़िया मिलेगा। आपको हम बताएं कि एप्सम साल्ट गुड़हल के लिए बहुत ही बेहतरीन फर्टिलाइज़र है, इसका इस्तेमाल करिए। इसको आप महीने में एक बार इस्तेमाल करिए, जैसे हम बता रहे हैं उसी तरीके से आप इसको इस्तेमाल करिए। महीने में केवल एक बार इसको इस्तेमाल करिए। उसके बाद आपको बता दें कि जो इसका सीक्रेट फर्टिलाइज़र है, हम बता दें आपको, मैंने उसको इस्तेमाल किया, इसका रिस्पांस बहुत बढ़िया है क्योंकि इसमें बर्ड्स बहुत ज़्यादा मात्रा में आते हैं। आप देखिए हर जगह से ये बर्ड्स आना इसमें शुरू हो गए हैं। और आपको हम बता दें कि इसमें एक फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल किया गया जिसका नाम है कॉफ़ी। कॉफ़ी पाउडर बहुत ज़्यादा मात्रा में इसे सूट करता है और आपको बताएं कि इसमें नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा प्रचुर मात्रा में होता है और इसमें बहुत और भी न्यूट्रिएंट्स हैं जो आपके पौधे के लिए बहुत ही उपयोगी साबित होते हैं। इसको आप ज़रूर इस्तेमाल करिएगा, एक बार इस्तेमाल करिए, इस्तेमाल करने के बाद फिर रिस्पांस देखिए, बहुत ही बेहतरीन। कितना इसको रिस्पांस इस्तेमाल करना है आपको हम बता दें कि अगर आपके आपने लगा रखा है बारह इंच से पॉट के गमलों में, तो इसके लिए आप ले लीजिए एक से सवा लीटर पानी और इसमें आप डाल दीजिए कॉफ़ी पाउडर। देखिए कॉफ़ी पाउडर इतना मैंने ले लिया, इतना आप डाल देंगे तो इसका रिस्पांस आपको बहुत अच्छा मिलेगा। इतना डाल के आप इसको इसमें घोल लीजिए और घोलने के बाद इसको मिट्टी की गुड़ाई कर दीजिए। गुड़ाई करके इसको आप अपने पौधे में डाल दीजिए। इसका रिस्पांस आपको बहुत ही बढ़िया आपको मिलेगा। इसको शाम या सुबह के समय कभी भी डाल दीजिए, बहुत बेहतरीन रिस्पांस है। और आप पंद्रह दिन पे एक बार इसको इस्तेमाल करिए, रिस्पांस बहुत बेहतरीन है। क्योंकि जिनको फूल की कमी आती गुड़हल पे, आप कॉफ़ी के पाउडर ज़रूर इस्तेमाल करें, रिस्पांस बहुत अच्छा मिलेगा। उसके बाद हम बता दें आपको कि कभी-कभी जब आप एप्सम साल्ट और कॉफ़ी पाउडर का इस्तेमाल आपने कर लिया तो उसके बाद इसमें आप मस्टर्ड केक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मस्टर्ड केक का इस्तेमाल करेंगे तो भी इसके लिए बहुत ही बढ़िया रिस्पांस आपको इसका मिलता है। दोस्तों आपको बताएं कि मस्टर्ड केक इसमें आप महीने में या दो महीने में एक बार इसमें इस्तेमाल करिए, इसका रिस्पांस अच्छा मिलेगा। इसको कितना इस्तेमाल करते हैं, जैसे आपको हम बता दें कि एक लीटर आपने पानी ले लिया है तो एक लीटर में आपको कम से कम मात्र केवल दस से बीस ग्राम मस्टर्ड केक का पाउडर आप बना लीजिए। जैसे देखिए मस्टर्ड केक का ये पाउडर है, ये पाउडर इसको बना लेंगे तो बढ़िया रहेगा क्योंकि जल्दी से घुल जाएगा ये। और इसको आप एक लीटर पानी में इसको करिए क्या कि आप दस से पंद्रह ग्राम, ज़्यादा इसको मत लीजिएगा क्योंकि एक, एक ही गमले में आपको देना है, तो दस से पंद्रह ग्राम आप इसको इसमें डाल दीजिए। और डालने के बाद इसको करना क्या कि इसको अच्छे तरीके से घोल लीजिए। और घोलने के बाद इसको तुरंत नहीं इस्तेमाल करना है, इसको आपको करना ये है कि इसको आपको रख देना है कम से कम एक से दो दिन तक इस तरीके से आप इसको ढक के रख दीजिए। उसके बाद इसको करिए क्या कि आप लाइए अपने गमले में आप इसको डाल दीजिए। और आपको बताएं कि इसको डालने के बाद ऐसा ना हो कि आप, आप गुड़हल का पौधा अपने गार्डनिंग में रखे हुए हैं, वहाँ पे छाया है और इसका इस्तेमाल करिए, थोड़ी धूप रहेगा तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा कि इसको आप इस्तेमाल करेंगे तो इसका रिस्पांस आपको बहुत ही बढ़िया आएगा। दोबारा पानी कब आप देंगे इसको इस्तेमाल करने के बाद, दोबारा पानी जब ही देंगे जब इसकी जो मिट्टी होती है, मिट्टी अच्छे तरीके से पूरी ड्राई हो जाएगी। जब ड्राई हो जाएगी मिट्टी तभी दोबारा पानी देंगे। अब जब दोबारा पानी देंगे तो और देखेंगे कि इसमें शाखाएं बहुत बढ़िया आएगा। उसके बाद जो इसमें कलियां हैं, कलियां भी बहुत ज़्यादा मात्रा में इसमें आएगी। उसके बाद आपको बता दें कि आपके घरों में जो किचन वेस्ट निकलता है, कुछ जो छिलके होते हैं उसका भी आप इसमें इस्तेमाल कर लीजिए, बहुत बेहतरीन रिस्पांस होगा। आपको हम तीन चार तरीके से लिक्विड फर्टिलाइजर बताया है, आप उसका इस्तेमाल करेगा और उसमें एक विशेष रिस्पांस इसका भी आता है। इसमें मैंने मिला रखा है आलू के छिलके और ये जो है प्याज के छिलके, ये दो आपको सिंपल तरीके से आपके घरों में मिल जाएगा। इसको करना क्या है, ले लीजिए एक लीटर पानी, एक लीटर पानी में चार से पाँच प्याज के छिलके और चार से पाँच आलू के छिलके, दोनों को आप डाल दीजिए पानी में। पानी में डाल के दो से तीन दिन के लिए आप रख दीजिए। उसके बाद देखेंगे पूरे पानी, इसका पानी का कलर बिल्कुल हो जाएगा चेंज। और इस पानी में 50% और पानी आप मिला लीजिए, मतलब एक लीटर पानी है तो एक लीटर पानी और इसमें मिला लीजिए। मिलाने के बाद आप गमलों में इसको दे दीजिए। दो लीटर है, तीन से चार गमलों में दे देंगे, बहुत ही बढ़िया रिस्पांस मिलेगा आपको ये जो फर्टिलाइज़र का है। उसके बाद हम बता दें आपको कि इस पर एक फर्टिलाइज़र और सूट करता है, सीवीड फर्टिलाइज़र। सीवीड फर्टिलाइज़र का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो इसका रिस्पांस आपको बहुत बढ़िया मिलता है कि सीवीड फर्टिलाइज़र चाहे लिक्विड हो या डाई हो, दोनों में दोनों में से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दोनों का रिस्पांस बहुत बढ़िया है। अगर लिक्विड सीवीड फर्टिलाइज़र आप इस्तेमाल करते हैं तो लिक्विड सीवीड फर्टिलाइज़र एक लीटर लेना है, एक लीटर में दो से तीन एम एल इस्तेमाल करना है। अगर आपको सीवीड फर्टिलाइज़र नहीं मिलता है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दीजिए, जाके वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं। और जो ड्राई फॉर्म है, ड्राई फॉर्म एक लीटर में आपको लेना है पाँच ग्राम, घोल लीजिए। घोल लेने के बाद अब इसमें इस्तेमाल कर लीजिए, बहुत ही बढ़िया आपको रिस्पांस मिलेगा। और जो लिक्विड को इसको छिड़काव भी कर सकते हैं, लिक्विड को ज़मीन में डाल सकते हैं, जो ड्राई फॉर्म है उसको भी ज़मीन में डाल सकते हैं और छिड़काव भी आप कर सकते हैं। आपको हम बता दें कि जो चार से पाँच तरीके के मैं आपको फर्टिलाइजर बताया, ये टोटली गुड़हल को बहुत ही पसंद है। इसमें से किसी एक दो का लगातार आप इस पर इस्तेमाल करते रहेंगे तो रिस्पांस आपको बहुत ही बढ़िया मिलेगा। दूसरी बात आपको बता दें कि कभी ज़्यादा इस पर एक्सेस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल न करिएगा, नहीं तो कभी कभी होता है क्या कि ज़्यादा फूल पाने के चक्कर में ज़्यादा फर्टिलाइज़र का हम इस्तेमाल कर देते हैं तो होता है क्या कि उस समय फूल तो आता है, लेकिन कुछ दिन बाद होता है क्या कि पत्तियाँ इसकी पीली होनी शुरू आती है और उस समय वो पत्तियाँ वो सही नहीं होती है, तो आप ज़्यादा भी इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल ना करिएगा। उसके बाद आपको बताया कि इस पर कीड़े का हमला बहुत ज़्यादा होता है, मिलीबग हो गया, थ्रिप्स हो गया, इन सब का बहुत ज़्यादा मात्रा में हमला होता है। इसके कारण आप पत्तों के पीछे देखेंगे तो वाइट वाइट पूरा मिलीबग नुमा लगा रहता है। और इसमें क्या है कि अगर एक बार लग गया तो इसके कारण पत्तियाँ पीली होने लगती है और पत्तियाँ पीली होने लगती है तो कहीं ना कहीं आपके पौधे से जो क्लोरोफिल की क्रिया है वो रुक जाती है और आपके पौधे में बर्ड्स भी नहीं आते हैं और फूल तो ऑलरेडी नहीं आएंगे। आपको हम बताते हैं कि इसको दूर करने के लिए तीन से चार तरीके के मैं पेस्टिसाइड डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, जाके वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया है, इस पर मिलीबग में काम करेगा। हर दस से पंद्रह दिन पर आप इसका इस्तेमाल करिए। आपको करना क्या है, जैसे उसमें एलोवेरा की पत्ती आप ले लीजिए, उसके बाद नीम की पत्ती ले लीजिए सौ ग्राम, उसके बाद एक मीडियम साइज़ के प्याज ले लीजिए, लहसुन ले लीजिए, मिर्च ले लीजिए, इन सब चीज़ों को मिला के बनाइए और इसका रिस्पांस बहुत बढ़िया मिलेगा। और इस पर आप हर पंद्रह दिन पे, दस दिन पे एक बार उसका छिड़काव करिए। जो पत्तों की समस्या है, जो थ्रिप्स है, मिलीबग की समस्या, बिल्कुल इस पर से ख़त्म हो जाएगी। आपको बताएं कि अगर ये वीडियो जो पेस्टिसाइड का है, अगर आपको देखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, जाकर वहाँ से आप देख लीजिए और देखने के बाद इसका इस्तेमाल करिए, बहुत बढ़िया रिस्पांस आपको मिलेगा। दोस्तों आपको तो अगर वीडियो थोड़ा भी आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। धन्यवाद।